कुल है यूनीक है यूसफुल है उसके साथ साथ ये सारी एप्लिकेशन जो है वो फ्री है तो गाइस आज की वीडियो काफी जादा इंट्रेस्टिंग होने वाली है तो ये वीडियो पर आप लोग बने रही है उसके साथ साथ अगर आप लोगो ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजे क्योंकि ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो जो है वो में लेकर आता रह बिना किसी टाइमवेश के हमारी पहली एप्लिकेशन पर हम बढ़ते हैं इस आप का नाम है स्क्रेबल इसको यूज करके आप अपनी इमेजेज या फिर वीडियो में एनिमेशन लगा सकते हो जो काफी जादा कूल लगता है तो इस एप को यूज करने के लिए आपको यहा आप यहां पर कुछ भी ड्रॉब कर सकते हैं तो कैस मैंना यहां पर एक सब्सक्राइब कर जो है बिलकुल एक टेक्स्ट ड्रॉब कर दिया है आई होप आप लोग उसका मतलब समझ गयोंगे उसके बाद यहां पर आपको नीचे प्ले का बटन दिख रहा होगा इस पर पर यहां जितने भी बार आप अपने फोन आुग कर चैसे बार आप अपने फोन को जो है यह जो है अपने अपने एक number को आगे बढ़ा देता है इसका मतलब यह कि आप जितने बार भी अपने phone को unlock करोगे यह उतने बार आगे number बढ़ाता जाएगा जिसके द्वारा आप यह पता लगा सकते हो कि भाई आपने अपने phone को दिन भर में कितने बार unlock किया है और ये application काफी जादा useful है वो इसलिए क्योंकि अभी की time पे लोगों को बहुत जादा addiction हो गया है phone का, like phone का ही नहीं, सिर्फ और सिर्फ अनलॉक करने का addiction है कि वो एक बार unlock करेंगे और उसके बार अपने phone को बंद कर देंगे तो ये एक तरीके से बुरा addiction है वो इसलिए कि आपके phone की battery जो है वो पूरी तरीके से जाती है और आपका mind भी जो है वो divert होता है तो उसके लिए ये application को एक तरीके से बनाया गया है जिसके तुरू आप पता लगा सकते हैं कि भाई आपने दिन में कितने बार जो है अपने phone को बेफालदू में अनलॉक किया है तो आप धीरे-दीरे करके अपने unlock करने की आदत को जो है कम कर सकते है तो ये application काफी जादा useful मुझे लगा है अगली application का नाम है Progress Bar 95 तो ये एक hyper casual game है और इस game को देखकर आपके face पे कही ना कही थोड़ी बहुत तो smile जो है वो जरूर आ ही गई होगी क्योंकि ये पुराने Windows का एक तरीके से लोग हमें इसमें देखने को मिलता है यानि कि वही buttons, वही icons, even sound भी जो है वो पुराने Windows के type का ही है तो guys इसमें आपको एक progress bar देखने को मिल जाएगा और ये progress bar भी पूरी तरीके से lag करता हुगा progress bar है जो पहले के Windows में होता था तो इसमें जो है उपर से कुछ points आते हैं और आपको इस progress bar में collect करना है आपको ये पूरी तरीके से 100% कर देना है जैसे आप 100% करेंगे तो आप एक level को cross कर देंगे जैसे आप दिरे दिरे आगे बढ़ते जाएंगे तो game का difficulty level आगे बढ़ता जाएगा इसमें बाती की functionality अगर आप देखते हैं तो आपको पूरी तरीके से पुराने Windows का features देखने को मिल जाते हैं और एक तरीके से ये game आपके time को पूरी तरीके से पास करी देगा क्योंकि एक काफी जादा casual game है और मुझे जो सबसे interesting चीज इसकी लगी है वो इसका look and feel लगा है like Windows 95 वाला जो है लोग इसमा में देखने को मिल जाता है अगली Android application को मैं करीब करीब एक साल से यूज कर रहा हूँ बहुती कमाल की application है इसका नाम है Feedly तो guys इस application को use करके आप अपने जितने भी articles या फिर blogs वगरे आप different different website पे पढ़ते हैं उन सबको एक ही application पे लाके जो है रख सकते हैं और पढ़ सकते हैं तो guys इस application को use करना काफी जादा easy है आपको यहां पर अपने जितने भी articles या फिर blogs होते हैं उनको जो है यहां पर add कर लेना है और जैसे ही वो website या फिर article अपने नए blog को post करेंगे तो आपको जो है यहां पर feed पे दिखने लगेगा मैं आप लोग एक्जामपल दे के बताता हूँ तो guys मैं जो हूँ बहुत सारे tech related blogs को follow करता हूँ तो मैंने जो है उनके सारे जितने भी blogs है वो इस application में follow कर लिया है तो मुझे उनकी website पे जाने की जरुवत नहीं है मेरे को सारे blogs यहीं पर दिख जाते हैं अगर मुझे बहुत जादा ही like interest आ रहा है किसी particular blog पे और मुझे पूरा ही पढ़ना है तो मैं जो हूँ direct उनकी website पे यहाँ पे link पे tap करके जा सकता हूँ तो guys यह application काफी जादा useful है मैं बहुत दिनों से इसको use कर रहा हूँ personally तो मैं आप लोगों को highly recommend करूंगा कि आप अगर articles ब्लॉग वगरे काफी जादा पढ़ते हैं तो यह application आपको काफी जादा मदद करने वाली है last application wallpaper application है जिसका नाम है abstract तो guys यह wallpaper application काफी जादा खास है पहली बात तो यह कि इसमें आपको जितने भी wallpapers देखने को मिल रहा है वो सारे wallpaper oneplus phone के हैं यानि कि जो oneplus के लिए जो अलग-अलग wallpapers developer उनके निकालते हैं वही same wallpaper यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं यानि कि यह एक तरीके से उनी developer ने एक अलग से Android application Google Play Store पर डाल दिया है आप लोग के लिए उसके साथ इन सारे image की quality 4K quality में और जितने भी wallpapers हैं वो सारे abstract design के हैं उसके साथ इसको use करना भी काफी जादा simple है आपको यहाँ पर अलग-अलग options देखने को मिल जाएंगे wallpaper के जो bunches हैं आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे आपको किसी भी wallpapers को select करने लाएं उसके बाद आपको नीचे की तरफ set as wallpaper का option मिल जाएगा वहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि भाई आपको lock screen पर लगाना है या फिर home screen पर या फिर दोनों पर तो आप जो है both select कर सकते हैं उसके बाद आप देख सकते हैं कि wallpaper जो है automatically change हो गया है उसके साथ से अगर आप इंड में से कोई भी android application को download करना चाहते हो तो उसकी सारी download link आपको description में मिल जाएगा आप वहां से आके download कर सकते हैं और अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो नीचे आपको red clicker subscribe को बटन दिख रहा है उसको press करो subscribe कर लो ताकि ऐसी वीडियो जो है वो मैं आप तक regular basis पे लेकर आ सकूँ Chris thank you so much for watching this video मिलते हैं next video में ततक के लिए bye bye take care and peace हुआ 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 है